आप सभी साथियों को जय हिंद। आपके बीच में मैं adhyayan mantra के YouTube Channel पे प्रबल उपस्थित हूं एक बहुत ही शानदार से इंफॉर्मेशन के लिए। आप सभी लोगों को पता है कि 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति भवन में हमारी माननीय राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा खेल पुरस्कार को आपको क्या किया, वितरित किया गया। उसकी घोषणा पहले हो चुकी थी, उसका वितरण आपके 9 जनवरी 2024 को हुआ। तो जब हम खेल पुरस्कारों की बात करते हैं, जब स्पोर्ट्स के अवार्ड की बात करते हैं, स्पोर्ट्स के अवार्ड की बात करते हैं, तो आपको यह ध्यान रखने की जरूरत है कि हमारे यहां पे स्पोर्ट्स के क्षेत्र में जब हम बात करते हैं तो सबसे बड़ा जो पुरस्कार है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, खेल रत्न के नाम से जानते हैं। कौन सा भाई? खेल रत्न के नाम से जानते हैं। दूसरे नंबर पे जो पुरस्कार आ जाता है उसको हम किसके नाम से जानते हैं? अर्जुन अवार्ड के नाम से जानते हैं। इसके अलावा जो अदर आपकी जो कैटेगरीज होती है, अदर जो आपकी कैटेगरीज होती है, उसमें आपके सर्वश्रेष्ठ कोच यानी ट्रेनर का पुरस्कार आपको दिया जाता है। और इसके अलावा इस ट्रेनर के पुरस्कार में दो तरीके की कैटेगरी होती है, एक रेगुलर और एक लाइफ टाइम। और इसके अलावा मौलाना अबुल कलाम आजाद ये जो ट्रॉफी है ये आपको दिया जाता है, सर्वश्रेष्ठ जो आपकी यूनिवर्सिटी है उसको दिया जाता है। ठीक है, तो आपके सामने ये जो दिख रहा है ये खेल रत्न आपको मेडल है, और ये जो आपको सामने दिख रहा है सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए अर्जुन पुरस्कार। लेकिन सबसे बड़ा जो खेल पुरस्कार है उसका नाम क्या है भाई? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। बात ऐसा है कि पहले ये जो आपके नाम था खेल रत्न पुरस्कार का, वो, वो स्वर्गीय श्री राजीव गांधी जो भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री थे उनके नाम पे था। लेकिन अब इसका नाम बदल करके तो भारत का सर्वोच्च जो खेल पुरस्कार है अब किसके नाम पे कर दिया गया? तो मेजर ध्यानचंद के नाम पे कर दिया गया, जिनको हॉकी का जादूगर कहते हैं, जिनको दद्दा के नाम से फेमस है। तो अब ये जो आपके अवार्ड है वो यहां पे मेजर ध्यानचंद, हिंदी में मेजर ध्यानचंद आपके लिखा होता है। तो सर्वश्रेष्ठ खेल पुरस्कार जो पहले राजीव गांधी जी के नाम पे था, अब आपके ध्यानचंद के नाम पे है। पहली बार जब ये पुरस्कार आपको दिया गया फर्स्ट टाइम, तो फर्स्ट टाइम आपको दिया गया यह पुरस्कार 1991 1992 में यह पुरस्कार दिया गया, जिसको आपको खेल रत्न पुरस्कार मिलता है 25 लाख रुपया, अर्जुन पुरस्कार जिसको प्राप्त होता है 15 लाख रुपया कैश दिया जाता है। तो खेल रत्न पुरस्कार में एक मेडल दिया जाएगा, एक आपका सम्मान पत्र जिसमें आपकी उपलब्धि लिखा होगा राष्ट्रपति के द्वारा विशेष समारोह में राष्ट्रपति भवन में। अर्जुन पुरस्कार में 15 लाख रुपया और प्रशस्ति पत्र, और आपके अर्जुन पुरस्कार में ये वाला ट्रॉफी आपको दिया जाता है। उसी तरीके से द्रोणाचार्य पुरस्कार जो शिक्षक को दिया जाता है, ट्रेनर को दिया जाता है, उसमें द्रोणाचार्य की प्रतिमा होती है और दो कैटेगरी, एक में 15 लाख, एक में 10 लाख नियमित और आपको लाइफ टाइम के लिए दिया जाता है। उसके बाद मौलाना अबुल आजाद कलाम ट्रॉफी जो सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय जो आपके होते हैं सबसे ज्यादा पदक जीतने वाले उनको दिया जाता है। आपने बोला कि सर 2000 में यानी 2023 के पुरस्कार जिसको 2024 में दिया गया, उसमें खेल रत्न पुरस्कार दो खिलाड़ियों को दिया गया है, अर्जुन पुरस्कार 26 खिलाड़ियों को दिया गया है, द्रोणाचार्य पुरस्कार पांच कोच को दिया गया है। लाइफ टाइम देखो नियमित में रेगुलर में पांच कोच को और लाइफ टाइम में तीन कोच को दिया गया है। और एक कैटेगरी होता है ध्यानचंद आपके पुरस्कार अलग से आपके होता है, जो खेल के क्षेत्र में किसी तरीके से अपना योगदान देते हैं, प्रत्यक्ष या अपरोक्ष परोक्ष रूप से उनको दिया जाता है। इसके अलावा जो सर्वश्रेष्ठ आपके विश्वविद्यालय का जो मौलाना आजाद ट्रॉफी है वो इस बार गुरु नानक विश्वविद्यालय को आपके पंजाब में दिया गया। अब आपने बोला कि सर इस बार किसको किसको मिला है सबसे बड़ा जो खेल पुरस्कार है, तो दो आपके व्यक्ति हैं, एक का नाम है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रंकी रेड्डी सात्विक साई राज। इन दोनों को इस बार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आप कमेंट करके बताइएगा ये दोनों कौन से खेल से आपके संबंधित हैं। इसके अलावा जब हम अर्जुन पुरस्कार की बात करते हैं तो अर्जुन पुरस्कार में इस बार टोटल आपके 26 लोगों को दिया गया है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर किसी की चर्चा है तो वो किसकी है भाई, तो वो सबसे ज्यादा चर्चा किसी के नाम की है तो इंडियन क्रिकेटर जिन्होंने इस बार के 2023 के वर्ल्ड क्रिकेट कप में ICC men's trophy world cup में सबसे ज्यादा विकेट लिया, इन्होंने इनका जीवन पूरा संघर्ष आपके भरा रहा, तो इनके नाम की चर्चा, तो एकमात्र क्रिकेटर जिनको 2023 में अर्जुन पुरस्कार आपको प्रदान किया गया है। इसके अलावा और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण आपके खिलाड़ी हैं जिनमें आप सब लोग नाम देख सकते हैं, आपके प्रवीण देवताले से लेकर के, वैशाली से लेकर के, मोहम्मद शमी से लेकर के सारे लोगों के, तो टोटल आपके 26 लोगों को क्या दिया गया है, तो आपके अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये आपके जो राष्ट्रीय पुरस्कार खेल के संदर्भ में, जिसमें सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार होता है जो मेजर ध्यानचंद के नाम पे, उसके बाद अर्जुन पुरस्कार, उसके बाद द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम और रेगुलर श्रेणी में, उसके बाद स्पेशल आपकी कंट्रीब्यूशन इन स्पोर्ट्स के लिए ध्यानचंद और सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय जो जीतता मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी दिया जाता है। तो ये सारे इंफॉर्मेशन आपको पता लग गए होंगे। अगर ये सेशन आपको पसंद आया हो तो एक बार सेशन को लाइक कीजिएगा और जो मैंने सवाल पूछे हैं उसके ऑफलाइन में आंसर दे, देना कमेंट करके, और प्यारे प्यारे कमेंट कीजिएगा। ऐसे ही सेशन आपके बीच में लेकर के आते रहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस सेशन को शेयर करना और ज्यादा से ज्यादा लाइक करके अपना प्यार दीजिएगा। Thank you so much, love you all, take care, bye bye. बने रहिएगा adhyayan mantra के साथ। जय हिंद साथी।